Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और एक बड़ी ही क्लास ए अफसर की भर्ती है, ग्रेजुएट वालों के लिए बात करेंगे। ये भर्ती निकाली गई है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा, जो कि सीबीएसई के नाम से आप जिसे जानते हैं, जो कि भारत सरकार के मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आता है। ठीक है, ये वैकेंसी लेटेस्ट आज ही आई है। ग्रेजुएट वाले बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, B A, B S C, B tech, B com, जो भी आपने कर रखा हो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, देखिए मैं इस भर्ती में सिर्फ उसी के लिए फोकस कर रहा हूँ जो हर ग्रेजुएट फॉर्म भर सके। ठीक है, बाकी कैटेगरी अकाउंट अफसर की हो गई, ठीक है, जूनियर इंजीनियर की हो गई, उसकी बात हम कभी और करेंगे। लेकिन एक जनरल जो मास वाले बच्चे, मतलब बहुत सारे बच्चे जिसमें फॉर्म भर सकते हैं, उसके लिए मैं बात कर रहा हूँ, ग्रेजुएट वाले कैन अप्लाई। ठीक है, सारी बात करेंगे बड़ी ही कम शब्दों में। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली बात, direct recruitment of all India competitive exam basis, मतलब कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के बेस पर डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होने वाला है। असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन का पे लेवल दस का वेतन है, ग्रुप ए के अधिकारी आप बनोगे। आप यहाँ से चेकआउट कर लो कि आप ग्रुप ए के अधिकारी बनोगे एडमिनिस्ट्रेशन के लिए, तो आप सिर्फ ग्रेजुएशन वाले इसमें फॉर्म भर रहे हैं। ठीक, बाकी तो असिस्टेंट सेक्रेटरी एकेडमिक्स ये सब चीज़ें हैं, लेकिन इनके लिए आपको नेट एग्जाम चाहिए। ठीक है, कंसर्न सब्जेक्ट में नेट एग्जाम क्लियर हो, बाकी आपको बी कॉम वगैरह चाहिए अकाउंट के लिए, वो चीज़ें अलग हैं, हम उनके लिए अलग से वीडियो बना देंगे अगर आप चाहते हैं तो। बट इन दिस वीडियो हम सिर्फ ग्रेजुएट जो जनरल बच्चे फॉर्म भर पा रहे हैं उनके लिए बात करेंगे। तो जो ग्रेजुएट वाले बच्चे फॉर्म भर रहे हैं उनके लिए मैक्सिमम एज है इसके लिए थर्टी फाइव, एससी के लिए दो सीटें, एसटी के लिए एक सीटें हैं, ओबीसी के लिए चार है, इकोनॉमी वीकर सेक्शन के लिए एक है और जनरल वालों के लिए दस है और टोटल सीटें हैं अठारह। ठीक है, ऑल ओवर इंडिया के बच्चे इसमें फॉर्म भर सकते हैं। ठीक है, ये बात हो गई इंपॉर्टेंट, ये हमने बता दी एडमिनिस्ट्रेशन सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए जो भर्ती आई ग्रुप ए की भर्ती है। ठीक है, अब हम थोड़ा सा और देख लेते हैं। अब इसमें क्या है कि इस वैकेंसी के लिए एडमिनिस्ट्रेशन के लिए कोई भी फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए सीट निर्धारित नहीं है। आप यहाँ से चेकआउट भी कर सकते हो कि फिजिकली हैंडीकैप्ड बच्चे के लिए, ये जो फिजिकली चैलेंज बच्चे उसके लिए कोई सीट नहीं है। ठीक है, तो बाकी जो सीटें हैं वो दूसरी पोस्ट पर हैं, लेकिन इस पोस्ट पर सेक्रेटरी की पोस्ट पर जनरल सेक्रेटरी उसके लिए कोई भर्ती वाली पोस्ट नहीं है। आपकी जो पोस्टिंग रहेगी वो इन इन जगहों पर पोस्टिंग रहेगी। यहाँ पर जो है ना सीबीएसई के हेडक्वार्टर वगैरह है, तो यहाँ पर आपकी पोस्टिंग रहने वाली है। आपके जो बच्चों ऑनलाइन फॉर्म है आप उनको देख लो कि आपके बारह मार्च से फॉर्म चालू होंगे और ग्यारह अप्रैल तक चलेंगे। आप अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हो। ठीक है, एक चीज़ और यहाँ से बता दूँ कि आपकी जो क्रूशियल डेट है वो ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस है। इसका मतलब ये हुआ कि ग्रेजुएशन के अंतिम ईयर का आपका जो रिजल्ट है वो इस डेट के पहले आ जाना चाहिए। ग्यारह अप्रैल के पहले अगर आपका रिजल्ट आ जाता है ग्रेजुएशन का तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, नहीं तो आप इसमें फॉर्म नहीं भर सकते हो। ठीक है, ये बात हो गई। अब टोटल पोस्ट मैंने जैसे कि आपको सबसे पहले ही बता दिया कि असिस्टेंट सेक्रेटरी है, अठारह पोस्ट है, ग्रेजुएट वाले बच्चे फॉर्म भर सकते हैं। बाकी भी सेक्रेटरी की पोस्ट है, लेकिन उनके लिए आपका अलग एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, हम जनरल बच्चों की बात कर रहे हैं। ठीक है, रिजर्वेशन की बात करें, जो कैंडिडेट रिजर्व है उनके लिए तो छूट मिलती ही मिलती है। ये देखिए क्रूशियल डेट की मैंने आपको बता दी, तो क्रूशियल डेट यही है कि अगर आप जो है ना अंतिम ईयर में हो तो इस डेट के पहले आपका जो है रिजल्ट आ जाना चाहिए, ठीक है। भूतपूर्व फौजियों के लिए इसमें कोई सीट निर्धारित नहीं है और फिजिकली हैंडीकैप बच्चों के लिए भी कोई सीट नहीं है इस पोस्ट के लिए, असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। अब इसके लिए जो ज़रूरी चीज़ है एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आप यहाँ से देखो, bachelor degree from a recognise university institution, सिर्फ बैचलर डिग्री, ठीक है, बीटेक वीटेक जो भी बी ए बी सी ए सब इसमें फॉर्म भर सकते हो। उम्र सीमा की बात करें तो एज थर्टी फाइव ईयर्स रहेगी, आगे मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो थर्टी फाइव ईयर्स तक आप इसमें फॉर्म भर सकते हो और मिनिमम अठारह साल आपकी होनी चाहिए। अठारह से पैंतीस साल तक का कोई भी लड़का हो या लड़की इसमें भाग ले सकता है, ठीक है। बाकी की हम बात नहीं करें क्योंकि बाकी में बड़ी झोल है, बीएड वगैरह चाहिए, नेट एग्जाम चाहिए, तो हमने हटा दी, पीएचडी वीएचडी चाहिए। हम अपना जनरल वाला बात करते हैं जिसमें मोटे बच्चे फॉर्म भर सकें। मोटे का मतलब हुआ कि शरीर से मोटे नहीं, जिनके पास जनरल डिग्री है, ठीक है, ग्रेजुएशन बस करके रखें, ठीक है, वैसे बच्चे। अब देखो थर्टी फाइव ईयर्स तक तो आप भर सकते हो, मिनिमम आपकी अठारह साल है। उम्र सीमा की गणना ग्यारह अप्रैल दो हज़ार चौबीस से की जाएगी। कुछ लोगों को छूट रहेगी, एस सी एस टी वालों को पाँच साल, जो कि हर भर्ती में रहती है। आप यहाँ से चेकआउट कर लो, ये सब छूट। ओ बी सी वालों को तीन साल, फिजिकली हैंडीकैप दस साल, ठीक है। और फिजिकली हैंडीकैप का कोई मतलब नहीं क्योंकि इस पोस्ट पर कोई भी उनकी भर्ती नहीं है। अब इसमें फॉर्म फीस की अगर हम बात करें तो डेढ़ हज़ार रुपये आपकी फॉर्म फीस होने वाली है, ठीक है। और जो रिजर्व कैटेगरी है, कहने का मतलब जो S C S T physically handicapped ex serviceman वगैरह हैं, उनसे कोई फॉर्म फीस यहाँ पर नहीं ली जा रही। देखो जनरल वाले तो काफ़ी पंद्रह सौ ज़्यादा, एस सी एस टी वाले दबा के इसमें फॉर्म भरो और आप जो है ना इसमें सेलेक्ट भी हो सकते हो। तो ग्रुप ए की पोस्ट रहेगी, एकदम बल्ले बल्ले वाला काम है, ठीक है। अगर सेलेक्ट हो गया कहीं ऑल इंडिया लेवल की जो है ना पोस्ट है, बढ़िया वैकेंसी है। अब देखो इसका जो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन, जो सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा उसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए तीन चरण रहेंगे आपके। सबसे पहले आपका रहेगा टीयर वन, जिसे आप बोलते हो एमसीक्यू टाइप का रहेगा आपका, जो ना ओएमआर बेस्ड रहेगा आपको, ठीक है। मतलब कि आपका ऐसा नहीं होगा कि सीबीटी टाइप का नहीं है, ओएमआर मतलब कि आपको एक मिलेगी एक आंसर शीट, उसमें आपको गोले काले करने रहेंगे, तो उस टाइप का आपका एग्जाम होने वाला है। अब इसमें क्या क्या चीज़ पूछी जाएगी आप यहाँ से चेकआउट कर लो कि सबसे पार्ट वन में करंट अफेयर्स वगैरह रहेगी, तीस क्वेश्चन साठ नंबर के, एक प्रश्न दो अंक का रहेगा, निगेटिव मार्किंग भी रहेगी दशमलव पाँच नंबर की, चौथी नंबर की एक बटा चार की निगेटिव मार्किंग है। पार्ट वन हमने देख लिया करंट अफेयर्स। दूसरा आप देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग वगैरह हो गई। तीसरे में आप देख सकते हो कि गणित वगैरह हो गई, तीस प्रश्न रहेंगे, इन सबके तीस तीस। अब पंद्रह वाले ये हैं, आप यहाँ से देख लो, पंद्रह वाले ये दो हैं। कौन कौन से? जनरल हिंदी हो गई, कंप्रेंशन एंड कम्युनिकेशन स्किल, और जनरल इंग्लिश भी होगी, कंप्रेंशन एंड कम्युनिकेशन स्किल। तो पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन रहेंगे, तीस तीस नंबर के आपकी ये हो जाएंगे। इसके बाद जो आखिरी बचा कंप्यूटर, देखिए बिना कंप्यूटर के आजकल कहाँ कुछ होता है, तो कंप्यूटर का ज्ञान तीस प्रश्न रहेंगे, साठ नंबर के रहेंगे। तो इस तरह आपका टोटल डेढ़ सौ प्रश्न हो गए, तीन सौ नंबर हो गया, ढाई घंटे का समय मिला। गलत करोगे तो दशमलव पाँच नंबर काट लिया जाएगा। अब इसके बाद जो आता है टीयर टू, ये आपका रिटेन एग्जाम होने वाला, मतलब कि आपको जो है ना सब्जेक्टिव टाइप का रहेगा, ठीक है। तो इसमें देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें आपकी रहेंगी।
ये देखिए पार्ट वन जो रहेगा उसमें करंट अफेयर, जनरल अवेयरनेस वगैरह से रिलेटेड आपसे प्रश्न रहेंगे, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो। Social, political, scientific, technology development in India, Indian history and culture, geography of India, ठीक है, growth of Indian education system and school and board, क्योंकि सीबीएसई का है तो कुछ उससे पढ़ाई लिखाई से संबंधित तो रहने ही वाला है। 160 नंबर के आपका जो है टोटल मार्क्स रहने वाले हैं, ठीक है। अब जो पार्ट टू आपका, ये सब सब्जेक्टिव है आपका, ठीक है, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी क्योंकि ये सब्जेक्टिव है। प्रश्न रहेंगे आपको उनके उत्तर देने रहेंगे लिख के, ठीक है। पार्ट टू आपका है, इसमें आप चेकआउट कर सकते हो administration theory, administration behaviour, principle of organisation, personnel administration and financial administration, accountability and control, public policy हो गई, प्लानिंग हो गई, techniques of administration, improvement and administrative reforms. तो एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कुछ चीज़ें आपसे ये पूछिए। आप इन टॉपिकों को जो है ना आप गूगल पर सर्च करके या कोई अलग से आपको सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन की बुक वगैरह मिल जाए तो आप उससे रिफर कर सकते हो ये सब टॉपिक। अगर आपने जो है ना ग्रेजुएट किया है प्लस उसके बाद में आपने कहीं एमबीए वगैरह कर रखा है, ठीक है, एडमिनिस्ट्रेशन में कोई आपने डिग्री कर रखी है या डिप्लोमा कुछ कर रखा है तो आपको इन टॉपिक्स का आइडिया होगा, आप वहाँ से भी पिकअप करके कंटेंट उठा सकते हो, ठीक है। इसमें आपके जो है ना टोटल मार्क्स रहेंगे अस्सी, ठीक है, अस्सी नंबर का आपका ये रहेगा। अब इसके बाद जो है ना कुछ इंडिया के रूल्स वगैरह से रिलेटेड आपके प्रश्न आएंगे, जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, पॉलिटी हो गई, गवर्नेंस हो गई, एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ हो गई, एथिक्स हो गई, इंटीग्रिटी एंड एप्टीट्यूड से रिलेटेड प्रश्न रहेंगे जो कि आपके चालीस रहेंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो बात आती है लास्ट में एसे राइटिंग हिंदी और इंग्लिश में रहेगा, चालीस नंबर रहेंगे, ये आप यहाँ से देख सकते हो। ये तो हमने कुछ ज़्यादा ही बड़ा गोला बना दिया। पार्ट फोर पे आप ये चेकआउट कर लो, चालीस नंबर का आपका रहेगा, ठीक है। तो इस तरह आपका जो टोटल रहेगा तो तीन सौ बीस नंबर रहेंगे और तीन घंटे का समय मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये बात हमने बात कर ली आपके रिटन एग्जाम जो कि टफ होने वाला है। देखिए ग्रुप ए की नौकरी जो है ना आपको आसानी से तो नहीं मिलने वाली है। आप अगर यूपीएससी के थ्रू जाते हो तो कितना सात सात एग्जाम होते हैं, मेन एग्जाम की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, सात सात पेपर रहते हैं और सब सब्जेक्टिव रहता है। ऑप्शनल वाला जो है ना वो प्री हो गया ख़त्म, तो सब्जेक्टिव इसमें भी होने वाला है। हालांकि यूपीएससी की तरह उतना टफ नहीं होगा जनरल बच्चे फाइट करके, क्योंकि हर बच्चों को ये चीज़ें जानकारी नहीं हो पाती। हाँ भाई इसकी भी भर्ती आ रखी है, ठीक है। तो आप लोगों को जानकारी हो जा रही है क्योंकि आप वीडियो देख रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब कर रखे हो, ठीक है, तो आपको जानकारी हो रही तो आप इसका फ़ायदा वगैरह उठा सकते हो। इंटरव्यू रहेगा आपका अस्सी नंबर का, ठीक है। अब जो फाइनल आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी बच्चों, ठीक है, जो फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी, final merit list will be based on performance in part B and part C. Part B आपका क्या था, जो आपका सब्जेक्टिव था तीन सौ बीस नंबर का, और पार्ट सी क्या अस्सी नंबर का, तो तीन सौ बीस प्लस अस्सी आपका चार सौ, तो चार सौ के आधार पर आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। जो आपका टीयर वन है वो सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, ठीक है। क्वालिफाई करने का मतलब ये हुआ कि जनरल वालों को सिर्फ पचास परसेंट नंबर लेके आने में, आगे वो भी बताऊँगा, ठीक है। तो हमने सिलेक्शन प्रोसीजर देख लिया, tier one, tier two, tier three, interview. Interview और टीयर टू मिला के आपको जो है ना मेरिट लिस्ट बन जाएगी, ठीक है। अब थोड़ा सा हम और आगे देख लेते हैं, जो आपके काम की बात होगी वही देखेंगे, बाकी चीज़ों को हम जस्ट स्किप कर देंगे। अब देखो मिनिमम नंबर कितने चाहिए। अगर आप जनरल कैटेगरी से आ रहे हो बच्चों तो आप यहाँ से चेकआउट कर लो, टीयर वन की ये आपको दिखाई दे रहे हैं, इतने मिनिमम चाहिए पचास प्रतिशत, तभी आप आगे जा पाओगे। अब जो टीयर टू है बच्चों, उसमें आपको मिनिमम नंबर उसमें भी लेके आने, तभी आप क्वालिफाई होगे। वही सेम पचास प्रतिशत भी आपको चाहिए जनरल वालों के लिए, मैं बता रहा हूँ, ठीक है। आप कैटेगरी हिसाब से भी आप देख सकते हो, ठीक है। और जो टीयर वन है वो एम सी क्यू, बाकी टीयर टू आपका सब्जेक्टिव और इंटरव्यू तो मौखिक होता ही होता है, ठीक है। अब ये बात हो गई। स्किल टेस्ट वगैरह आपका कुछ है नहीं, आप तो जो है ना बड़े आदमी हो, ग्रुप ए की नौकरी है, तो स्किल टेस्ट जैसी छोटी मोटी चीज़ें छोटे छोटे टेक्नीशियन जेई वगैरह के लिए रहती हैं, ठीक है। आपको क्या ग्रेजुएशन चाहिए अगर आप असिस्टेंट सेक्रेटरी एडमिनिस्ट्रेशन में फॉर्म भर रहे हो, ग्रुप ए की नौकरी है, ज़बरदस्त एकदम, ठीक है। तो सैलरी की बात करूँ तो सत्तर हज़ार से ऊपर आपकी सैलरी होने वाली है। जो आपके टीयर वन के एग्जाम है, ये जो मैंने येलो करके रखे हैं, ये सब सिटी हैं, स्टेट पढ़ रहे हैं, इन इन सिटी में आपका जो है ना एग्जाम कंडक्ट हो सकता है, ठीक है। आप जब ऑनलाइन फॉर्म भरोगे तो वहाँ आप चुनाव कर सकते हो, और वो सब चीज़ें जल्दी आओ जल्दी पाओ के आधार पर होती हैं। अब जो आपका टीयर वन है बच्चों, उसमें क्या है कि एक प्रश्न दो नंबर का था और गलत करोगे तो दशमलव पाँच की negative marking. Tier two subjective है तो उसमें कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं हो सकती है, ठीक है। सब्जेक्टिव में कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होती, या तो नंबर नहीं मिलेंगे, मिलेंगे तो मिल जाएंगे, ऐसा है। जो आपका बच्चों पेपर वो हिंदी अंग्रेजी दो भाषाओं में पूछा जाएगा। आपकी जो इच्छा हो उस भाषा का चुनाव करके अंग्रेजी हिंदी में आप जो है ना पेपर अटैम्प्ट कर सकते हो। और जो आपका रिटर्न पेपर भी है, ठीक है, वो भी आप हिंदी या इंग्लिश लैंग्वेज जो भी आप चुनाव करना चाहें वो आप चुनाव करके अपना आंसर जो है ना सब्जेक्टिव वाले में भी लिख सकते हो, ठीक है। अब अगर आपको कोई समस्या आ रही है, कुछ आपको बोर्ड से पूछना है, कुछ गहर जानकारी है, कुछ ऐसा जो है ना जो आपको फॉर्म भरने में एग्जाम से रिलेटेड कुछ भी एनी तरह की अगर आपको हेल्प रिक्वायर्ड होती है, तो ये सरकारी नंबर दिया गया, इस नंबर पे आप फ़ोन कर लो। कितने बजे से कितने बजे तक, नौ बजे से साढ़े पाँच के बीच में, या फिर आप इस मेल आईडी पर भी इनसे संपर्क कर सकते हो, ठीक है। तो हमने बहुत सारी चीज़ों को बहुत कम शब्दों में और बहुत जल्दी जल्दी हमने देखने की कोशिश की है। अगर आप कुछ और जानना पूछना चाहते हो तो हमें कमेंट कर सकते हो। और इस वीडियो में बस हम इतना ही रखना चाहेंगे, ज़्यादा जो है ना नहीं आपका समय लेना चाहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही, हम आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।